नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो भेजा है जमन खान ने। कानपुर सेंट्रल से लखनऊ चारबाग आने वाली मेमू ट्रेन से ये वीडियो शूट किया है और ये लखनऊ कानपुर रेलखंड है। लखनऊ कानपुर रेलखंड 71 किलोमीटर जिसकी लंबाई है और हमारे ये उत्तर रेलवे लखनऊ मंडल में ये पड़ता है। यहाँ पर जिस प्रकार से ट्रेन्स का दबाव बढ़ रहा है तो मीडिया में जिस प्रकार से खबरें आ रही हैं कि रेलवे बहुत जल्द लखनऊ कानपुर रूट पर भी जो वर्तमान में दो ट्रैक्स हैं इनकी संख्या को बढ़ा करके चार ट्रैक्स करने पर विचार कर रही है, जिसके लिए बहुत जल्द सर्वे कराया जाएगा। और जैसा रिपोर्ट्स में आ रहा है कि नए साल में या नए वित्तीय वर्ष में ये सर्वे हो सकता है, जिसके बाद यहाँ पर आपको आने वाले समय में लखनऊ कानपुर रेलखंड पर भी चार ट्रैक्स नजर आएँ। हालांकि ट्रैक को अपग्रेड किया जा रहा है और ये Pipersand Station है जहां पर जो नया प्लेटफॉर्म बनाया गया था, नॉन इंटरलॉकिंग टाइल्स यहां पर लग गए हैं। लेकिन अभी जो पैदल पुल का कार्य है छत लगाने का, यहां पर आप सामने देख सकते हैं जीना बन गया है, सीढ़ियां, लेकिन अभी ऊपर इसमें छत नहीं लगी है। तो Pipersand Station पर अब प्रॉपर दो प्लेटफॉर्म्स हो गए हैं। जब यहाँ पर मेगा ब्लॉक लिया गया था, जब कार्य चल रहे थे, तो उसका वीडियो हमने आपको दिखाया था। तो जिस प्रकार से ट्रैफिक अब बढ़ रहा है, सेक्शन को अपग्रेड किया जा रहा है। 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से लखनऊ कानपुर रेलखंड को तैयार किया जाएगा, जिसके लिए यहाँ पर ऑटोमेटिक सिग्नलिंग सिस्टम भी लग रहा है। ट्रैक्स के दोनों तरफ बाउंड्री सुरक्षा दीवार भी बनाई जा रही है। तो ये सारे कार्य यहाँ पर अभी चल रहे हैं और पैदल पुल के ऊपर अभी सुरक्षा जाली वगैरह लगाई जाएगी, छत लगनी बाकी है। तो ये सारे काम अभी FOB के ये अभी अधूरे पड़े हैं, इनको भी पूरा किया जा रहा है। साथ में पीछे यहाँ पर बाउंड्री भी बनाई जाएगी और धीरे-धीरे लखनऊ कानपुर रेलखंड भी आने वाले समय में मुझे लगता है यहाँ पर भी आपको चार ट्रैक्स देखने को मिलेंगे। तो ये था एक छोटा सा अपडेट।